अब देखिए एक दूसरे टाइप का Network है π Network. π Network को Delta network भी कहते हैं। ज़रा समझिएगा, जैसे कि आपने उसके पहले देखा टी Network, क्या कहा आपने कि जिसकी शेप टी के टर्म में हो, तो जिसकी शेप पाई की तरह हो। पाई कैसे बनता है? ऐसे दो टांगे होती हैं ऐसे, बस यही तो पाई होता है। नहीं, सीधा पाई तो ऐसे बनता है ना, ठीक है। तो यानी कि यहाँ पर एक, एक, एक वो लगा होगा जेड, एक यहाँ लगा होगा, एक यहाँ लगा होगा, बस हो गया जाकर के π Network. तो लिखिए any circuit network, any circuit network in the shape of pi, मतलब कुल मिलाकर के सर्किट जोड़ा गया, उसका एक नाम दे दिया गया। तो अरे ये तो पाई की तरह लग रहा है, अरे वाह। जैसे बहुत लोग होते हैं ना, जैसे आ, किसी की नाक थोड़ा लंबी है ऐसे हैं, उसका नाम रख दिया मयूरी, नहीं तो मयूरी तोते थोड़ी मयूर कहते हैं, अरे मतलब वो लंबाई उसकी जो भी आपके मयूर नहीं, उसका नाम तोती रख दिया गया, नहीं क्या कहते हैं उसको, अरे मतलब जैसे किसी का कोई क्या बताया, जैसे हमने π Network में उसके शेप से नाम रखा ना, जैसे जब किसी का बच्चा होता है तो उसका कुछ चेहरे से मालूम होता है, ऐसा काल काला है, अबे कलुआ, एक का नाम कलुआ रख दीजिए, हो गया, ठीक है। किसी का नाम मयूरी रख दिया गया, अब मयूरी क्यों रखा गया हो सकता है मयूर से कोई मतलब तो है नहीं, तो ऐसे ही हमने एग्जाम्पल दे दिया। नहीं, कुल मिलाकर के देख करके कुछ नाम रखा। जैसे हम जब छोटे थे तो हमारा नाम कलुआ था, नहीं ऐसा कहा जाता मैं बहुत काला था, अभी तो हूँ थोड़ा कम हूँ। और हम जब बड़े हुए तब मुझे मालूम हुआ कि हम जब भी लेटर हमारे बुआ लिखें तो लिखें कलुआ का हालचाल, कल्लू का हालचाल है, तो हमने देखा कोई कल्लू होगा, हमारे कुत्ता ही पला था उसका भी नाम कल्लू था, तो हम कहे तो वही उस बारे में बोलती हूँ। तो एक बार हमने पूछा कि अम्मा जो है बताओ बुआ लेटर लिखती है तो हर बार कल्लू के, तो कल्लू कौन है? बोले बच्चा जब तुम छोटे रहो बहुत काले रहो तो तुम्हारा नाम कल्लू है। कहा तो फिर बुआ ही हम बात ही नहीं की, हम कहा मतलब भाई आ, कोई आदमी अपने आप कल्लू कैसे कर सकता है? तो कुल मिलाकर के जैसे कलर से हिसाब से, शेप के हिसाब से किसी का नाम लंबू रख दिया जाता है, तो उसी हिसाब से हमने क्या किया, Network बनाया और जिस हिसाब से उसके एलिमेंट जोड़े गए उसका नाम दे दिया π Network. लिखिए any circuit network in the shape of pi is called pi network. अब जरा देखिए π Network में, अच्छा टी Network में एक चीज़ बताना हम भूल गए थे, अब यही बताना पड़ेगा आपको। अभी पहले π Network कर दें फिर हम बात करें। देखो π Network में एक ये इम्पीडेंस है, एक ये इम्पीडेंस है, इसका नाम जेड वन दे, थोड़ा चौड़ा बनाएंगे। एक ये इम्पीडेंस है, इसका नाम जेड टू है, एक ये इम्पीडेंस है, कुछ ज़्यादा जगह हम घेर रहे हैं, इसका नाम जेड थ्री है, यहाँ से circuit से करंट भेजी जाएगी, यहाँ आउटपुट मिलेगा, ठीक है। तो ये आपका जो network है वो क्या कहलाएगा, π Network, ठीक है। It is also known as delta network, it is also known as delta network, delta network. क्यों Delta network कहते हैं? देखिए अगर ध्यान से देखा जाए तो एक रजिस्टर ऐसे, एक रजिस्टर ऐसे, एक रजिस्टर ऐसे ही बने हुए हैं, ये बने हैं ना, तो इन तीन रजिस्टेंस को हम इस प्रकार से जोड़ सकते हैं, इस प्रकार से जोड़ सकते हैं। Delta ऐसे तो होता है, ये वाला Delta, इसीलिए Delta network कहा गया। ये Delta की बात नहीं कर रहे हैं, ये तो डिफरेंस के लिए यूज़ किया जाता है, तो इसलिए इसको Delta network कहते हैं, ठीक है। अब लिखिए कंप्लीट circuit, हेडिंग डाल दो इट्स कंप्लीट circuit या complete circuit of π network. अब circuit कंप्लीट करना पड़ेगा ना, तो circuit कंप्लीट जैसे पीछे आपने किया था, देखो ध्यान से, यहाँ पर एक क्या करोगे, एक बैटरी भी बनाइएगा नहीं, एक बैटरी लगा दो, ठीक है, और इस बैटरी का इंटरनल इंपीडेंस होगा, जिसको कि आप इंटरनल रेजिस्टेंस पढ़ाया आपने, ठीक है। और इसके बाद यहाँ पर एक आउटपुट लगा दो, जिसको लोड इंपीडेंस कहेंगे, जहाँ पर आपको करंट मिलनी है, ठीक है। इसको आप लोड इंपीडेंस कर दो जेड एल, और इसको बैटरी का है इसलिए जेड बी लिख दो, तो ये circuit हो गया जाकर के। इसका कुछ ई एम एफ होगा, कुछ वोल्ट की बैटरी होगी, कितने वोल्ट की होगी भगवान जाने। तो एक तरीके से करंट जब फ्लो होगी तो ये करंट ऐसे यहाँ फ्लो होगी, एक करंट ऐसे यहाँ फ्लो होगी, एक करंट ऐसे यहाँ फ्लो होगी। इसको लिख दो इंटरनल इंपीडेंस, इंटरनल रेजिस्टेंस था ना आपका, इंटरनल इंपीडेंस, इंपीडेंस, इसको कह दो लोड इंपीडेंस, लोड इंपीडेंस। मान लिया इसमें आई वन करंट फ्लो हो रही है, इसमें आई टू करंट फ्लो हो रही है, इसमें आई थ्री करंट फ्लो हो रही है, कितने लूप हो गए? तो लिख दो इसमें, इसके पास लूप तीन होते हैं। It, it is three loop network, it is the three loop network, three loop network. हम टी network में लूप नहीं बना पाए थे, मैं लूप इसी में समझा देता हूँ, बना लो फिर बात कर लेंगे, टी वाले लूप बता देते हैं। अच्छा, एक काम क्या करेगा, काम तो वही करेगा, लोड में पावर या करंट को सप्लाई करेगा। तो लिख दीजिएगा it transfer power, it transfer power to the load impedance Z L, ये पावर ट्रांसफ़र करेगा या करंट ट्रांसफ़र करेगा या वोल्टेज ट्रांसफ़र करेगा, जो भी आप कहें। देखिए एक पीछे वाले उसमें हम बताना भूल गए थे टी Network में, तो टी Network को मैं ब-, ये बना लिया ना, तो टी Network में क्या था, यहाँ पर एक इम्पीडेंस लगा था ना, सॉरी टी Network में एक इम्पीडेंस ये है, एक इम्पीडेंस कुछ ज़्यादा छोटा इम्पीडेंस है, एक इम्पीडेंस ये है और एक इम्पीडेंस ये है, यही था ना, यही था ना टी Network. और इसको बंद, बंद किया तो कितने लूप हो गए जाकर के, दो हो गए ना। तो लिख दीजिएगा इन टी Network में it has two loops, T network लिख दीजिएगा इट हैज़ टू लूप्स, ठीक है। हाँ ये आ सकता है कितने लूप उसमें बन सकते हैं, ठीक है। मतलब वो Network था जो ओपन होता है, जब हम उसमें बैटरी वैटरी लगा के क्लोज कर देते हैं तो उसी Network को हम क्या कहते हैं, Circuit. Circuit नाम कहीं सुना है आपने? नहीं, Circuit तो हमने इसके पहले बताया था आपको। जैसे आपने देखा होगा जो, अ, फार्मूला वन रेस हो, ये जो कार रेस होती है, इसमें भी जो एक बनाया जाता है वो स्टार्ट होगा वहीं पे आके फिनिश होगा, ये Circuit बनाया जाता है पूरा, जिस पास से जाना वो एक Circuit कहलाता है, ठीक है। बोले छोड़ो ठीक है, होता होगा। तो ये आपका हो गया π Network.